हे गाइस, मैं हूं SACHIN NIGAM और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्वल के Phase 4 tv shows के बारे में। अब आपको ऑलरेडी बात पता है कि disney plus पे मार्वल के बहुत सारे शो हमने देख लिए हैं, तीन तो देख ही लिए हैं और इस साल अभी दो और आने वाले हैं। आज की लिस्ट में आपको बताने वाला हूं कि 2022 में और 2023 में कौन कौन से टीवी शोज हमें देखने को मिलेंगे। सो हे गाइस, मैं हूं SACHIN NIGAM, let's begin this video. अब अगर चैनल पे आए गए हो तो सब्सक्राइब करो और आधा काम मत करना, बेल आइकन दबा के ऑल पे जरूर क्लिक करना। सबसे पहला टीवी शो जो कि हमने जनवरी के महीने में देखा था और जिसने मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के अंदर इंट्रोड्यूस कर दी है स्कारलेट विच। मैं बात कर रहा हूँ वांडा विजन की। वांडा विजन एक ऐसा शो था जिसको देखने के बाद में सारे के सारे फैंस को पता चल चुका है कि वांडा एक्चुअल में कितनी ज्यादा पावरफुल है। इस शो ने बहुत सारे कैरेक्टर इंट्रोड्यूस किए हैं जैसे बिली एंड टॉमी, वांडा यानी कि स्कारलेट विच और व्हाइट विजन। I hope आपने देखा ही होगा और आपने नहीं देखा अभी तक वांडा विजन तो डेफिनेटली अब आपको देखना ही पड़ेगा, क्योंकि ये था मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स का फर्स्ट disney plus शो जिसने Phase 4 की शुरुआत की एंड it was marvellous. दूसरा टीवी शो जो हमने मार्च के महीने में देखा था, मैं बात कर रहा हूँ फाल्कन द विंटर सोल्जर की। फाल्कन द विंटर सोल्जर एक सेल्फ कंटेंट स्टोरी थी फाल्कन यानी कि नए कैप्टन अमेरिका के ऊपर और बकी बार्न्स, दोनों का बहुत ही अच्छा कैरेक्टर डेवलपमेंट हमें देखने को मिला। साथ साथ थोड़ी सी चीजें इस कहानी ने सेट कर दी हैं। फ्यूचर हमें मार्वल का पता चल चुका है क्या फ्यूचर के अंदर हमारा सैम और बकी क्या करने वाले हैं। साथ साथ इस सीरीज का जो विलन था वो था जीमो। जीमो के साथ हमने अच्छे से कनेक्ट किया, हमने ये जाना कि जीमो एक्चुअली में जो करता है वो क्यों करता है और जीमो को क्या पुश करता है, यानी उसके अंदर क्या जुनून है जो ये सब कुछ करवाता है उससे। फ्यूचर के अंदर हमें जीमो डेफिनेटली देखने को मिलेगा मिलेगा। इस शो के एंड में जीमो की कहानी, फाल्कन की कहानी और हमारे बाकी की कहानी भी सेटअप हो चुकी है and it was just fantastic. उसके बाद हमने देखा लोकी। अब लोकी के बारे में मैं क्या ही कहूँ, लोकी का season 1 was the best Disney plus show ever. अभी तक हमने 3 शो देख लिए हैं और अब सब लोग कह सकते हैं कि लोकी जो है वो one of the best show था। मल्टीवर्स की शुरुआत होती है हमें इस शो के अंदर देखने को मिली। लोकी जो कि एक हीरो था उसके बाद एंटी हीरो बना और अब फाइनली वो हमारे लिए एक हीरो बन चुका है। सिल्वी की शुरुआत हुई और हमें देखने को मिला इस मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के Phase 4 का बहुत ही बड़ा विलन यानी कैंग द कॉन्करर। तो लोकी शो एक ऐसा शो था जिसने मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के फ्यूचर को पूरे तरीके से चेंज कर दिया है and Loki show was fantastic. अब आने वाला है मार्वल का एक ऐसा शो जो कि मार्वल ने कभी भी सोचा नहीं था कि वो बनाएंगे। ये होने वाला है मार्वल का व्हाट इफ. व्हाट इफ एक ऐसी कहानी है जो कि कॉमिक्स के अंदर बहुत ज्यादा पॉपुलर थी और टीवी शोज के अंदर भी इसको एनिमेटेड रूप में प्रस्तुत किया जाएगा। 11 अगस्त से ये शो चालू होने वाला है और इसके अंदर हमें एनिमेटेड शोज दिखाए जाएंगे। 30 मिनट का एक एपिसोड होने वाला है और ये कहानी होने वाली है mcu के मल्टीवर्स की। क्या अगर ऐसा नहीं होता तो क्या होता। बहुत सारे शोज आने वाले हैं मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के अंदर, लेकिन कोई भी शो मेरे ख्याल से व्हाट इफ की तरह नहीं हो पाएगा, क्योंकि व्हाट इफ है एक animated show and we can not wait to watch it. उसके बाद एक शो आने वाला था मिस मार्वल, जिसमें होने वाली है कमाला खान, जिसको प्ले करेगी ईमान वेलानी। बाकी मार्वल ने अभी ये चीज कंफर्म नहीं की है कि ये शो कब आने वाला है। प्रीवियसली ये स्पेकुलेट किया गया था कि 2021 के सितंबर मंथ के अंदर ही हमें शो देखने को मिलेगा, लेकिन मार्वल ने इसके ऊपर कोई भी अभी रिलीज डेट नहीं बताई है, तो मैं भी आपको नहीं बता सकता। लेकिन ये शो शायद 2021 में रिलीज किया जा सकता है और अगर नहीं होगा ना तो ये शो हो जाएगा 2022 में रिलीज। 2021 में लास्ट Phase 4 का जो शो आने वाला है वो होने वाला है हॉकाई, जेरेमी रेनर। साथ साथ हमें देखने को मिलेगी हमारी Hailee Steinfeld titular starting role के अंदर। बहुत ही अमेजिंग शो होने वाला है और आने वाली जो कहानी है उसको सेटअप करने वाला है। हमें एक और यंग एवेंजर देखने को मिलेगा केट बिशप के रूप में और मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड इस शो को देखने के लिए। और ये है 2021 के शो जो कि हमने disney plus पे कुछ देखे और कुछ देखने वाले हैं। चलिए बात करते हैं 2022 में क्या-क्या आने वाला है। सबसे पहले हमें देखने को मिलेगा moon knight, जो कि जनवरी से फरवरी के मंथ में रिलीज किया जा सकता है। moon knight में प्ले करने वाले हैं Oscar Isaac, who has done some great great work in his life. साथ साथ हमें एज विलन देखने को मिलेंगे ईथन हॉक, जो कि बहुत ही अच्छे रोल्स कर चुके हैं। और मैं पर्टिकुलरली इस शो को देखने के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि हमारे moon knight के पास एक ऐसी पावर है जो किसी और के पास नहीं है। उसको है एक बीमारी, मल्टीपल पर्सनालिटी डिसऑर्डर, और वो एक्चुअली में उसके मन में ऐसा लगता है उसको कि मैं बहुत बड़ा विजिलेंटी हूँ। मार्वल का बैटमैन कहते हैं moon knight को। इस शो के बारे में मैंने ऑलरेडी एक बहुत ही एक्सप्लेनेशन वीडियो बना दी है, तो उसको आप चेकआउट जरूर करना। मैं आई बटन में लिंक जरूर दूंगा और उसके अंदर मैंने आपको बताया कि moon knight के अंदर क्या क्या हो सकता है। तो 2022 का जो पहला शो होने वाला है moon knight, जिसमें स्टार होने वाला है ईथन हॉक और Oscar Isaac. I can not wait to watch it. March 2022 के अंदर एक और शो ऐसा रिलीज होने वाला है जो कि मार्वल के बहुत सारे क्वेश्चंस को आंसर करने वाला है। जेनिफर वॉल्टर्स आखिरकार she Hulk कैसे बनी? वापस से हमें मार्क रफलो का हल्क देखने को मिलेगा और she Hulk एक ऐसी सीरीज होने वाली है जिसको केविन फाइगी ने कहा है कि एक लीगल कॉमेडी होने वाली है। 30 मिनट से 45 मिनट का ईच एपिसोड होने वाला है। टोटल 10 से 12 एपिसोड होने वाला है शो के अंदर। एंड ये मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के अंदर एक और फीमेल एवेंजर को इंट्रोड्यूस करने वाला है जो होने वाली है जेनिफर वॉल्टर, जिसको प्ले करेंगी टाटियाना मिसलानी। ये होने वाला है she Hulk, आने वाला है मार्च 2022 के अंदर। मई 2022 के अंदर एक ऐसा इवेंट वाला शो आने वाला है जिसका इंतजार काफी लोग कर रहे हैं, वो है secret invasion. हमें देखने को मिलेंगे Samuel L Jackson as Nick Fury और हमें देखने को मिलेंगे Ben Mendelsohn as Skrull Talos. ये कहानी इतनी ज्यादा अमेजिंग है कि इसका जो शुरुआत है वो बहुत पहले हो गई होगी, सिर्फ हमें दिखाया भी जाएगा और ये लीड करेगी कैप्टन मार्वल 2 यानी कि द मार्वल मूवी के अंदर। तो बहुत ही मजा आने वाला है शो को देखने के लिए। इस शो के अंदर जो हमारे गवर्नमेंट के लीडर हैं, साथ साथ बहुत सारे एवेंजर्स हैं ना, उन सबको स्क्रल धीरे धीरे रिप्लेस कर देंगे और एक्चुअली में पूरी अर्थ पर स्क्रल का राज होने वाला है। सच में ये शो बहुत अमेजिंग होने वाला है। I can not wait to watch it. उसके बाद आने वाला है आर्मर वॉर्स। हमें देखने को मिलेंगे जेम्स रोड्स यानी कि हमारे डॉन चीडल वापस से हमारे वॉर मशीन बनते हुए। ये कहानी सेटअप होने वाली है टोनी स्टार्क की डेथ के बाद में कि टोनी स्टार्क की डेथ के बाद में उसकी जो भी टेक्नोलॉजी थी, उसके जो आर्मर थे और उसकी जो सारी चीजें थी, उनके ऊपर अगर कोई हमला कर देगा या अगर उनको कोई हथियाने की कोशिश करेगा तो वो कहानी कहां पे सेटअप होने वाली है। हमें देखने को मिलेगा आर्मर वॉर्स। अभी इसकी रिलीज डेट कंफर्म नहीं हुई है, लेकिन 2022 के मिड में ये कभी भी रिलीज हो सकता है। फिर आने वाला है आर्मर वॉर्स से कनेक्ट होता हुआ एक शो जो कि बहुत अच्छा होने वाला है और फ्यूचर हमें बता देगा आयरन मैन का।
मैं बात कर रहा हूं आयरन हार्ट की। डोमिनिक थॉर्न प्ले करने वाली है रिरी विलियम्स और हमें पता चलेगा कि अब आयरन मैन का मेंटल जो है वो कैसे आगे बढ़ने वाला है। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि टोनी स्टार्क जो प्ले करते रहे यानी रॉबर्ट डाउनी जूनियर वापस आने वाले हैं, एआई का रोल वो करेंगे शो के अंदर। और सच में मैं बहुत खुश हूं अगर यहाँ पे रॉबर्ट डाउनी जूनियर वापस देखने को मिलेंगे। फ्यूचर में चाहे वो आयरन मैन ना बने, लेकिन हमें आयरन मैन का फ्यूचर तो पता चल जाएगा शो से। आयरन हार्ट आने वाला है 2022 के अंदर, इसकी भी रिलीज डेट मार्वल ने कंफर्म नहीं की है, लेकिन ये आएगा आर्मर वॉर्स के बाद। और यहाँ पे होते हैं 2022 में आने वाले disney plus के शो खत्म। अब बात करते हैं 2023 की। 2023 एक ऐसा ईयर होने वाला है जहां पर मार्वल जो है बहुत सारे नए कैरेक्टर इंट्रोड्यूस करने वाले हैं, जैसे ब्लेड, फैंटास्टिक फोर और बहुत सारी मूवीज भी आने वाली है। लेकिन कुछ टीवी शोज इसके अंदर आने वाले हैं जो कि डेफिनेटली mcu की टाइमलाइन पर बहुत ही बड़ा इफेक्ट डालने वाले हैं। कुछ शो तो अभी मार्वल ने अनाउंस भी नहीं किए हैं, जैसे कि Ghost Rider, Nova, Young Avengers और बहुत सारे, तो उनकी टाइमलाइन के बारे में भी हमें पता नहीं है। बट 2023 के अंदर जो शोज कंफर्म है वो मैं आपको बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें देखने को मिलेगा I am Groot. यह I am Groot एक ऐसी सीरीज होने वाली है जहां पर हमें छोटा वाला बेबी ग्रूट देखने को मिलेगा और ये ज्यादा बड़ी सीरीज नहीं होने वाली है, छोटी सीरीज होने वाली है। बट हाँ, जेम्स गन ने कहा है कि अगर गार्डियंस ऑफ गैलेक्सी 3 देखनी है आपको तो I am Groot भी देखना पड़ेगा। तो ये आने वाला है 2023 में, इसकी भी रिलीज डेट मार्वल ने कंफर्म नहीं की है। फिर हमें देखने को मिलेगा लोकी का सीजन 2। अब आप ये बात जानते हैं कि Ant-Man and the Quantumania यानी एंटमैन के थर्ड पार्ट में Kang the Conqueror Jonathan Majors हमें देखने को मिलेंगे as the big bad villain. उससे पहले ही हमें लोकी के सेकंड सीजन के बारे में पता चल जाएगा। लोकी का सेकंड सीजन हमें देखने को मिलेगा और इसके अंदर कैंग की कहानी को और फर्दर एक्सप्लेन किया जाएगा। लोकी के सीजन 1 के बाद में इतने सारे क्वेश्चन हमारे मन में कि सिल्वी अब क्या कर रही है, लोकी वापस सिल्वी के पास कैसे जाएगा, मोबियस का क्या होगा, बी फिफ्टीन का क्या होगा और सीक्रेट टाइमलाइन का क्या होगा। टॉम हिडलस्टन वापस आने वाले हैं लोकी के सीजन 2 में और ये रिलीज किया जाएगा एंटमैन के थर्ड पार्ट से पहले 2023 के अंदर। 2023 के अंदर ही एक और शो आने वाला है जो कि वकांडा के बारे में होगा और उसका नाम अभी कंफर्म नहीं किया गया है। ये होने वाली है एक वकांडा के ऊपर सीरीज जहां पर हमें वकांडा की हिस्ट्री साथ साथ वकांडा का फ्यूचर दिखाया जाएगा। ये सीरीज रिलीज होगी 2022 में आने वाली ब्लैक पैंथर वकांडा फॉरएवर के बाद की कहानी पर। और सच में मैं ये देखने के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ कि वकांडा की टेक्नोलॉजी को और वकांडा के हेरिटेज को आगे mcu कैसे ले जाता है। ये सीरीज आने वाली है 2023 के अंदर और इसकी भी जो रिलीज डेट है मार्वल ने कंफर्म नहीं की है। ये सारे के सारे फेज 4 के शो जो मैंने आपको बताए हैं, इनकी रिलीज डेट कुछ की कंफर्म है, कुछ की कंफर्म नहीं है, थोड़े से आगे पीछे हो सकते हैं। और ऐसा सुनने में आ रहा है कि 2021 के आते आते यानी 2021 के एंड आते आते नवंबर में जब हमें डी ट्वेंटी थ्री देखने को मिलेगा या फिर कॉमिक कॉन देखने को मिलेगा, उसके अंदर मार्वल जो है और भी शोज की अनाउंसमेंट करने वाला है, जिसके अंदर Ghost Rider, Young Avengers, Nova, Secret Warriors और बहुत सारे शोज हो सकते हैं। तो जैसे मुझे कोई और अपडेट मिलेगी कि हाँ ये शो भी इस लाइन में जुड़ने वाले हैं, मैं आपको जरूर जरूर बताऊंगा। अभी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आप किस शो को देखने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो।
मैं टू बी ऑनेस्ट सब कुछ देखने वाला हूं, क्योंकि secret invasion जैसे शो को कोई नहीं छोड़ेगा भाई। I am ग्रूट मुझे देखना ही है, वकांडा की फ्यूचर के बारे में मुझे जानना ही है और ये भी पता करना है कि नया आयरन मैन कौन बनेगा। तो आर्मर वॉर्स, आयरन हार्ट, ये सब मुझे देखना है। Thank you so much for watching this video guys. मैं हूं SACHIN NIGAM, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all and have a great amazing day.